यह हमको डिसाइड करना है पार्टी में क्या नया जान दालना चाहिए यह हमें डिसाइड करना है अगर तला के प्रेंडरी सेशन में हम हर कॉंसिट्यूंसी से 40-50 लोगों को लाने की कोशिश करेंगे इसके लिए मैं अपने M.L.A.s, E.M.s, Block President, District President जो इस एरिया के लीडर्स है उनको मीटिंग रखकर आप लोग लिस्ट हमें दीजे दो दिन तक उनका खाना पीना रहना का खर्चा मैं देखूंगा लेकिन तीप्रा मौथा को एक ऐसा पार्टी बनना है जो अपने देश के लिए अपने दोफा के लिए फाइट करेगा ना कि तीप्रा मौथा को वोरियर्ज वही होता है जिसके अंदर कमिट्मेंट होता है वोरियर्ज वो नहीं होता है जो सिर्फ इलेक्शन के टाइम भाशन देता है और तब बैट जाते हैं मैं फिर से अपने MLA's, Block President, District President, Central Committee Members, Core Committee Members, सबको Zonal Chairman, Sub-Zonal Chairman, सबको बोलना चाहता हूं कि आप अपने एरिया मे चाहिए, Constitution में चाहिए, Meeting रखें और हर Constitution से minimum 30-50 लोग, TWF, YTF, टिप्रा मौथा, TCF, बुरुई बदॉल, TISF, सबसे, मैं में चाहता हूं कि वो लोग इस First National Executive जो अगरतला में होगा उसमें अटेंड करें हजार हो, बारा सो हो, मुझे परवा नहीं है, लेकिन उनको आना चाहिए, और उनको अपना दिल का बात रखना चाहिए, और मैं भी अपना दिल का बात उस दिन रखूँगा I wish all of you all, आप सब को, मैं आपको प्यार करता हूँ और आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, हमारा काम खतम नहीं हुआ है, हमारा movement खतम नहीं हुआ है, जब तक constitutional solution, हमारा greater deep run हमको नहीं मिलता है, हम लोग चुप नहीं बैठेंगे, आराम से नहीं बैठेंगे चाहिए, चाहिए और गर्व से कहिए, that we are proud to be अक्ती प्राशार, चाहिए और गर्व से कहिए, कि ये पार्टी दूसरे पार्टी से अलग ही, चाहिए और ये पार्टी को अंदर से बदलिये, क्योंकि ये पावर आपके पास है, ये पार्टी आपका है, ये पार्टी चाहत और यह जाती को आगर हमें उठाना है तो हमें नेक्स जेनरेशन हमारा भविश्य के बारे चिंता करना पड़ेगा और यह तब होगा जब हमारा थांचा रहेगा बेलाइन और हमबाइ खुलूंगा सबसे पहले मैं अपने तीप्रा मौथा वॉरियर्स, YTF वॉरियर्स, TWF बुमा बॉदल वॉरियर्स, TCF और TISF वॉरियर्स को हमबाइ बोलना चाहता हूँ आपने हमें सपोर्ट किया और आज एक छोटा सा चिकॉन पार्टी आज ग्युप्रा में सेकेंड लाजिस पार्टी बनके आ चुका है लेकिन मैंने और एक चीज नोटिस किया है कि एलेक्शिन के बाद हमारे बहुत लीडर्स लोग घर में बैठे हैं उनको मालूम नहीं क्या करना चाहिए बुबागरा का माइंड में क्या है आज आपको बुबागरा ख्लेली बोल रहा है आने वाले एक मेहने के अंदर अगर कला में हम दो दिन का प्लेडी सेशन नैशनल एग्जेक्टिव सेशन हम लोग करेंगे और उस टाइम पार्टी को नीचे से उपर तक हम बदलेंगे और नया जानता लेंगे हम सब जानते हैं कि जब तक हमें हमारा Constitutional Solution for Greater Tepra Land नहीं मिलता है हमें हमारा भविश्य, हमारा तीप्रासा का भविश्य खत्रे में है आज भाशा खत्रे में है, आज भविश्य खत्रे में है, आज आईगेंटिकी खत्रे में है, आज हमारा जमीन खत्रे में है आज हमें अगर कुछ मिलना है, कब्रिट ऑप इंडिया से, तो हमें एक आवाज में बात करना पड़ेगा. चुप बेठे से कुछ नहीं मिलेगा. इसके लिए मैं पार्टी को बूत लेवल से, ब्लोक लेवल से, डिस्टिक लेवल से, सेंट्रल लेवल से और और कमिटी से बदल के नया जान देना चाहता हूं मैं देखना चाहता हूं कि ये एक मेहने के अंदर आप लोग क्या काम कर रहे हैं इसके लिए मैं अपने block presidents, booth presidents, district presidents, MDCs, EMs, MLAs, सब leaders को बोलना चाहता हूँ कि अपने area में आप अगले एक मेने के अंदर program कीजिए, joining कराईए और party को strong कीजिए गाओं में जहां में पानी का problem है वहां में जाकर help कीजिए लेकिन अपने आपको ground में लाइए ये मेरा strict order है आपको, आपको बनाया है हमारे तीप्रसाल, आपको बनाया है हमारा तीप्रसाल का vote में और आपका duty बनता है कि आने वाले दिन में आप अपने दौफा के साथ खड़े रहे ना कि नेता बनकर आराम से बैठे जो लोग सब जोनल चेर्मेंस हैं, जो लोग जो लोग जोनल चेर्मेंस हैं, आपको ये जगा आज मिला है कि आप अपने दौफा के लिए काम करें ये कॉन्टाक्ट गिरी का जगा नहीं है, तो मैं देखना चाहता हूँ कि आप एक सिंपल वर्गर बनके काम कीज़े, आने वाले एक मेले में तिप्रा मौथा पूरा पार्टी को चेंज करेगा, जमीन से उपर तक, रिस्ट्रक्चर करेगा, जो लोग काम करेंगे, जो इस आने वाले धनपूर election में, आने वाले लोग सबा election में, तिप्रा मौथा को क्या strategy लेना चाहिए, ये हमको decide करना है, पार्टी में क्या नया जान डालना चाहिए, ये हमें decide करना है, अगर तला के प्रेनरी session में, हम हर constituencies से 40-50 लोगों को लाने की कोशिश करेगी, इसके लिए में अपने MLA's, EM's, Block President, District President, जो इस area के leaders है, उनको meeting रखकर आप लोग list हमें दीजे, दो दिन तक उनका खाना, पीना, रहना का खर्चा मैं देखूंगा, लेकिन तिप्रा मौथा को एक ऐसा party बनना है, जो अपने देश के लिए, अपने दोफा के लिए fight करेगा, ना कि तिप जीतने के बाद चुप बैठ जाता है, मैं जमीन में आकर fight करने के लिए तयार हूँ, मुझे warriors चाहिए, और warriors वही होता है, जिसके अंदर commitment होता है, warriors वह नहीं होता है, जो सिर्फ election के टाइम भाशन देता है, और तब बैठ जाता है, मैं फिर से अपने MLA's, Block President, District President, Central Committee Members, Corps Committee Members, सबको, Zonal Chairman, Sub-Zonal Chairman, सबको बोलना चाहता हूँ, कि आप अपने area में चाहिए, constituency में चाहिए, meeting रखे, और हर constituency से minimum 30 से 50 लोग, TWF, YTF, टिप्रा मौथा, TCF, बुरुई बदौल, TISF, सबसे, मैं में चाहता हूँ, कि वो लोग इस first national executive, जो अगरतला में होगा, उसमें अट परवा नहीं है, लेकिन उनको आना चाहिए, और उनको अपना दिल का बात रखना चाहिए, और मैं भी अपना दिल का बात उस दिन रखोंगा, I wish all of you all, आप सब को, मैं आपको प्यार करता हूँ, और आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, हमारा काम खतम नहीं हुआ है, ह और गर्व से कहिए, जाहिए, और गर्व से कहिए, कि ये पार्टी दूसरे पार्टी से अलग है, और ये पार्टी को अंदर से बुदे हूँ, हमारा कुम